दोस्तों, सक्सेस विद suman KVS में आपका स्वागत है। और आज केंद्रीय विद्यालय संगठन ने 28 फरवरी 2023 सेकेंड शिफ्ट जो प्राथमिक शिक्षक की कंप्यूटर आधारित परीक्षा भर्ती मुजफ्फरपुर में हुआ था, उसका रीशेड्यूल डेट निकल गया है। जैसे कि हम सब जानते हैं कि बच्चों ने वहाँ पे हंगामा किया था, उस सेंटर पे कुछ कदाचार युक्त ऐसी घटनाएँ घटी थी जिसको हम सबने देखा था, लेकिन हम सभी लोग केंद्रीय विद्यालय संगठन के द्वारा लिए गए डिसीजन का इंतज़ार कर रहे थे और वो आज इंतज़ार की घड़ी समाप्त हुई। और आप उन सभी ईमानदार और मेहनती विद्यार्थियों को मैं सैल्यूट करता हूँ कि आप लोगों ने अपने परिश्रम और ईमानदारी का परिचय देते हुए वहाँ पे कदाचार से युक्त जो परीक्षा हो रहा था उसको आप लोगों ने मीडिया में वायरल कराया और आज आप उसके नतीजा देख रहे हैं कि केंद्रीय विद्यालय संगठन ने उस केंद्र की परीक्षा को कैंसिल कर दिया है और साथ में ही डेट भी निकाल दिया है कि उसका एग्ज़ाम ग्यारह तीन दो हज़ार तेईस को होने जा रहा है। दोस्तों, तो अविलंब आप अपना पूरा जानकारी लेते हुए और सभी विद्यार्थियों से मैं ये आग्रह करता हूँ कि इस जानकारी को जितने भी आपके ग्रुप में बच्चे हैं जो इससे लाभान्वित हो सकें उन सभी को इस चैनल को शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए दोस्तों, क्योंकि यह चैनल एक बहुत ही विश्वास और ईमानदारी से एक एक इंफॉर्मेशन को देता है और जो भी फैक्ट आपके भविष्य को उज्जवल बनाए उसके लिए मैं लाता हूँ। और ये चैनल आपका है, ये परिवार आपका है और आप इस परिवार के एक बहुत बड़े सदस्य हैं। तो मैं ये आशा करता हूँ कि लिखा भी हुआ है कि Muzaffarpur digital centre, Bairiya road, Dadar, Ahiyarpur, Muzaffarpur, Bihar में जो एग्ज़ामिनेशन हुआ था उसको निरस्त किया जाता है और 11 मार्च 2023 की पुनः परीक्षा में अनुपस्थित रहने वाले अभ्यर्थियों को इसके बाद की परीक्षा का कोई अवसर नहीं दिया जाएगा। अर्थात आपका ये सुनहरा अवसर है, आप इस परीक्षा को 11 तारीख निश्चित रूप से एग्ज़ाम दीजिए। अगर जो कोई भी विद्यार्थी इस डेट में नहीं पहुंचता है तो उसको अनुपस्थित माना जाएगा और इस अवसर से वंचित माना जाएगा। स्पष्ट शब्दों में केंद्रीय विद्यालय संगठन ने यह सूचना निकाली है और आप इस डेट को भी देख सकते हैं। आज ही का डेट है तीन नौ दो हज़ार तेईस।
का यह अपडेट है और यहाँ पे लिखा हुआ है कि दिनांक 28 दो 2023 सेकेंड शिफ्ट को निम्न परीक्षा केंद्र पर आयोजित प्राथमिक शिक्षक की कंप्यूटर आधारित परीक्षा भर्ती संस्थान रिक्रूटमेंट एजेंसी द्वारा प्रशासनिक कारणों से निरस्त की जाती है। Muzaffarpur digital centre, Bairiya road, Dadar, Ahiyapur, Muzaffarpur, Bihar. इसमें इस परीक्षा केंद्र पर दिनांक 28 दो 2023 को उपस्थित परीक्षार्थियों को सूचित किया जाता है कि यह पुनः परीक्षा दिनांक 11 तीन 2023 को आयोजित की जाएगी। परीक्षा में दिनांक 28 फरवरी 2023 को उपस्थित परीक्षार्थियों के नए प्रवेश पत्र वेबसाइट पर अपलोड किए जा चुके हैं। अर्थात आप अपना एडमिट कार्ड अभी तुरंत अपलोड करिए। परीक्षार्थियों को यह भी सूचित किया जाता है कि अपना नया प्रवेश पत्र वेबसाइट से डाउनलोड कर उपरोक्त पुनः परीक्षा में अपने निर्धारित परीक्षा केंद्र पर उपस्थित हों। ग्यारह तीन दो हज़ार तेईस की पुनः परीक्षा में अनुपस्थित रहने वाले विद्यार्थियों को इसके बाद परीक्षा का कोई अवसर नहीं दिया जाएगा। अर्थात आप इस अवसर से, इस 2023 के परीक्षा से वंचित माना जाएगा। इसलिए आप सभी विद्यार्थी कृपया तुरंत अपना प्रवेश पत्र डाउनलोड करिए और अपना परीक्षा केंद्र देखिए और वहाँ पे ससमय उपस्थित होने का हंड्रेड परसेंट प्रयास करिए और समय से पहले वहाँ पहुंचकर आप अपने परीक्षा में अच्छा करें और बहुत ही अच्छा करें और परीक्षा को शांतिपूर्वक कदाचार मुक्त परीक्षा होने में अपना सहयोग करें। मैं आप सभी विद्यार्थियों को एक बार फिर से दोबारा अग्रिम बहुत सारी शुभकामनाएं देता हूं। केंद्रीय विद्यालय संगठन में आप आएँ और आप अपने भविष्य को स्थापित करें और देश के नवनिर्माण में अपना योगदान करें, सहयोग करें। इन्हीं आशीष शब्दों के साथ आज इस एपिसोड में, इस क्लास में इतना ही। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। दोस्तों के बीच इस चैनल को भेजें और बताएं कि यह चैनल किस प्रकार के इन्फॉर्मेशन और किस प्रकार के एग्जामिनेशन के लिए बना है। मुझे उम्मीद है कि सभी मित्र इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाएंगे, लाभान्वित होंगे। जय हिंद, जय भारत।